नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? I hope आप सब मजे में ही होंगे। दोस्तों आज की ये वाली वीडियो काफी ज्यादा धमाकेदार होने वाली है, because आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को छह ऐसे स्टॉक्स बताने जा रहा हूं जो कि धमाकेदार stock bonus एंड साथ ही साथ में dividend देने जा रहे हैं। एंड आज की इस वीडियो के अंदर मैं उन स्टॉक्स को भी पिक करूंगा जो कि आने वाले टाइम में यहाँ पे बोर्ड मीटिंग्स करने जा रहे हैं इसी dividend एंड stock bonus के पर्पस से। तो चलिए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज की इस वीडियो के अंदर इन्हीं छह स्टॉक्स की मैं आप लोगों को पूरी डिटेल्स दूंगा, बताऊंगा इन्होंने क्या क्या चीजें अनाउंस करी हैं, किस किस वैल्यूज से अनाउंस करी हैं, साथ ही साथ में बताऊंगा इनके करंट स्टॉक प्राइसेस क्या चल रहे हैं, साथ ही साथ में बताऊंगा इनकी अनाउंसमेंट्स की एक्स डेट्स और रिकॉर्ड डेट्स क्या होने वाली हैं। तो चलिए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप इस वीडियो को एंड तक देखना है, कहीं पे भी स्किप मत करना, because अगर आप इस वीडियो को कहीं पे भी स्किप करोगे तो आप काफी ज्यादा इन्फॉर्मेशन मिस कर जाओगे इन्हीं छह स्टॉक्स के बारे में, जो कि पर्सनली मैं नहीं चाहता यहाँ पे आप कोई भी इन्फॉर्मेशन मिस करो, इसलिए इस वीडियो को एंड तक देखना है, कहीं पे भी स्किप मत करना। चलिए दोस्तों अभी के भी इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं हूं आरुष, आप देख रहे हैं FinoMedia By Aarush. चलिए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बताता हूं आपको कौन से छह स्टॉक्स जो कि आने वाले टाइम में धमाकेदार stock bonus एंड dividend देने जा रहे हैं। चलिए दोस्तों बात करते हैं यहाँ पे हमारे पहले स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है ऑलसेक टेक्नोलॉजीज एंड कंपनी का जो करंट स्टॉक प्राइस है करंटली five hundred forty rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे dividend अनाउंस किया है ट्वेंटी रुपीज पर स्टॉक के हिसाब से एंड इस dividend को देने की जो एक्स डेट होने वाली है वो फोर्थ ऑफ नवंबर की होने वाली है एंड वही जो रिकॉर्ड डेट है वो सेवन्थ ऑफ नवंबर की होने वाली है। तो अब अगर आपको इस स्टॉक को परचेज करना है ताकि यहाँ पे आपको इसके dividend का बेनिफिट मिल पाए तो आपको इस स्टॉक को उसकी एक्स डेट यानी कि फोर्थ ऑफ नवंबर से पहले पहले परचेज करना होगा। चलिए बात करते हैं अगले स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है ग्लॉस्टर लिमिटेड एंड कंपनी का जो करंट स्टॉक प्राइस है currently one thousand four hundred ninety five rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज करी है सेवन्थ ऑफ नवंबर को एंड यहाँ पे जो बोर्ड मीटिंग का पर्पस रहने वाला है वो स्टॉक bonus को लेकर रहने वाला है। आप इस स्टॉक को अपनी वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर सकते हो because यहाँ पे स्टॉक bonus से रिलेटेड अगर कोई भी पॉजिटिव न्यूज या फिर स्टॉक bonus अनाउंस हो जाता है तो डेफिनेटली हमें स्टॉक के ऊपर में काफी अच्छी रैली देखने को मिल सकती है। चलिए बात करते हैं यहाँ पे हमारे अगले स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है Triveni turbine limited and company का current stock price currently two hundred seventy five rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज करी है सेकंड ऑफ नवंबर को एंड यहाँ पे जो पर्पस रहने वाला है मीटिंग का वो buyback को लेकर रहने वाला है। दोस्तों आप इस स्टॉक को खासकर अपनी वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर लीजिएगा because जब भी यहाँ पे buyback से रिलेटेड कोई भी पॉजिटिव अपडेट आती है किसी भी कंपनी के अंदर या फिर buyback अनाउंस हो जाता है तो डेफिनेटली हमें उस स्टॉक के अंदर काफी अच्छी मूवमेंट देखने को मिलती है अपसाइड की तरफ में। तो आप इस स्टॉक को जरूर से अपनी वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर लीजिएगा because यहाँ पे जैसे ही buyback से रिलेटेड कोई भी पॉजिटिव अपडेट आएगी आप इसे तुरंत परचेस कर पाओगे ताकि फ्यूचर में आपको अच्छे रिटर्न्स हो पाए। चलिए बात करते हैं अगले स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है पावर ग्रिड एंड कंपनी का current stock price currently two hundred thirty three rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज करी है फिफ्थ ऑफ नवंबर को एंड यहाँ पे जो मीटिंग का पर्पस होने वाला है वो dividend को लेकर रहने वाला है। चलिए बात करते हैं हमारे अगले स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है coal India limited and company का current stock price currently two hundred forty five rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने भी यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज करी है dividend की मैटर पे एंड जो डेट होने वाली है मीटिंग की वो सिक्सटीन्थ ऑफ नवंबर की होने वाली है। चलिए बात करते हैं यहाँ पे हमारे अगले एंड लास्ट स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है oil and natural gas. Company का current stock price currently one hundred thirty four rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने भी यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज करी है फोर्टीन्थ ऑफ नवंबर को डेट होने वाली है एंड यहाँ पे जो पर्पस रहने वाला है बोर्ड मीटिंग का वो dividend को लेकर रहने वाला है। तो आप उन सारे स्टॉक्स को अपनी वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर लीजिएगा जिनका पर्पस होने वाला है यहाँ पे बोर्ड मीटिंग को लेकर buyback या फिर stock bonus को लेके। साथ ही साथ में आप इन dividend वालों को भी ऐड कर सकते हो, because जब भी dividend अनाउंस होता है तब भी हमें मूवमेंट देखने को मिलती है, बट जब भी यहाँ पे buyback अनाउंस होता है तब हमें सबसे ज्यादा मूवमेंट देखने को मिलती है स्टॉक के अंदर में अपसाइड की तरफ। तो आप इन स्टॉक्स को जरूर से ऐड कर लेना एंड जिसकी मीटिंग buyback के पर्पज से रहने वाली है उसे जरूर से बिना भूले ऐड कर लीजिएगा। दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, यही छह स्टॉक्स थे जिन्होंने यहाँ पे धमाकेदार stock bonus अनाउंस किया था एंड साथ ही साथ में dividend एंड buyback के पर्पज से बोर्ड मीटिंग्स ऑर्गेनाइज करी थी। अब अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा, इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, because FinoMedia के अंदर आपको स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.